जय हिंद, जय जवान, जय किसान। देश के सभी क्रांतिकारी नौजवान साथियों, मैं कल से ही देख रहा हूं कि Jyotiraditya Sindhiya को लेकर के तरह तरह की बातें की जा रही है। तमाम लोग ये कह रहे हैं कि Jyotiraditya Sindhiya गद्दार था जो कांग्रेस पार्टी को छोड़ के चला गया। तमाम ओबीसी लोग भी यह कह रहे हैं कि Jyotiraditya Sindhiya गद्दार था जो कांग्रेस पार्टी को छोड़ के चला गया। अरे मैं आप लोगों को यह बताना चाहता हूं कि Jyotiraditya Sindhiya अकेले गद्दार नहीं था। Jyotiraditya Sindhiya के पूर्वज अगर गद्दारी किए तो वो देश के साथ गद्दारी किए थे, लेकिन कांग्रेस पार्टी जो गद्दारी की है वह देश के अंदर रहने वाले 60 परसेंट ओबीसी समाज के साथ गद्दारी की है। वह गद्दारी इतना हद तक किया है कि आज अगर ओबीसी समाज के लोगों का विकास नहीं हो पाया है, यानी देश के किसानों का, देश का मजदूरों का विकास नहीं हुआ है, तो वह कांग्रेस की बदौलत है। मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूं कि आज़ादी के बाद से लेकर अब तक व्यापारी जो हुआ करते थे, कभी गधे घोड़े खच्चर पर अपना व्यापार करते थे, आज वह लोग अपना व्यापार हवाई जहाज, एरोप्लेन, शिप, बोट और रेलगाड़ियों के माध्यम से कर रहे हैं। लेकिन हमारे देश का जो किसान था वो तब भी गरीब था, आज भी गरीब है। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि Jyotiraditya Sindhiya को जो आप लोग बता रहे हो कि Jyotiraditya Sindhiya गद्दार है, मैं आपको बताता हूं कि कांग्रेस की जो नींव पड़ी थी वह नींव ही ओबीसी के साथ गद्दारी करने के लिए पड़ी थी। सन उन्नीस सौ तिरपन में सन उन्नीस सौ तिरपन में जब अंबेडकर जी संसद के अंदर थे, कार्यकारिणी के सदस्य थे, तो उस समय उन्होंने कहा था कि देश के अंदर जो ओबीसी समाज के लोग हैं, ओबीसी समाज के लोगों को आगे बढ़ने के लिए उनको आरक्षण की सुविधा मिलनी चाहिए, उनकी जातीय जनगणना होनी चाहिए और जातीय जनगणना करा करके उनकी भागीदारी सुनिश्चित करनी चाहिए। जिस तरीके से कि वो भी दलित समाज की आरक्षण की भागीदारी तय हुई थी। लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि सन उन्नीस सौ तिरपन में डॉक्टर अंबेडकर के दबाव में आकर के जवाहरलाल नेहरू ने जातीय जनगणना कराने के लिए ओबीसी समाज की उन्होंने काका केलकर समिति की एक रिपोर्ट, एक आयोग तय किया था, जो कि पूना का रहने वाला एक ब्राह्मण समाज में पैदाइशी ब्राह्मण थे काका केलकर, लेकिन उन्होंने देश के कोने में जा जा करके एक आयोग, अपनी आयोग की रिपोर्ट तय की और उन्होंने उस आयोग की रिपोर्ट को ला करके नेहरू को सौंप दिया। लेकिन वह नेहरू इतना गद्दार आदमी था, मैं खुला चैलेंज करके बताता हूं आप लोगों को कि नेहरू इतना बड़ा गद्दार आदमी था कि उसने उस आयोग को जो है संसद में चर्चा कराने की बात तो दूर थी, उसने उसको कचरे के डब्बे में डालने का काम किया और कचरे के डब्बे में डाल दिया। लेकिन बावन परसेंट जो ओबीसी समाज के लोग हैं, जो बावन परसेंट ओबीसी समाज के लोग हैं, वो कहते हैं कि जो चाचा नेहरू थे वो चाचा नेहरू बच्चों के चाचा थे, वह जो है देश के प्रगति में आगे बढ़ने, बढ़ाने वाले लोग थे, लेकिन ऐसा नहीं था। उस आदमी ने यह सोचा कि जो आज सामंतवादी और पूंजीवादी संसद के अंदर बैठे हैं, इनकी कहीं बन, बंटाधार न हो जाए, कहीं इनको जो है आ, सत्ता से बाहर न हो जाए, इसलिए उसने काका केलकर समिति को दबाने का काम किया। उसके बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि सन 1970 में यही लोग जो काका केलकर समिति को लागू करने के लिए, रिपोर्ट लागू करने के लिए विपक्षी नेता जो आंदोलन करने पर उतारू थे, उस समय इमरजेंसी लागू करके इंदिरा गांधी ने सारे लोगों को जेल भेजने का काम किया। इंदिरा गांधी ने जैसे ही लोगों को जेल भेजने का काम किया, सन 1977 में उसी समय चुनाव की घोषणा हो गई और जैसे ही चुनाव की घोषणा हुई, इंदिरा गांधी को सारे नेताओं को जेल से छोड़ना पड़ा। और वो लोग जैसे ही जेल से छूट के आए, सारे विपक्षी, विपक्ष के नेता एकजुट हो गए और एकजुट होकर के वो सारे के सारे लोगों ने एक नई पार्टी का निर्माण किया जिसका नाम था जनता पार्टी। और जनता पार्टी जब चुनावी मैदान में कूदी तो उसने कहा कि जैसे ही हमारी सरकार बनेगी इस देश के अंदर, हम जो है काका केलकर समिति को लागू करेंगे। अभी तक जितने भी क्रांतिकारी साथी देख रहे हैं, मैं उनसे बताना चाहता हूं कि कांग्रेस किस तरीके से गद्दारी की है, बीजेपी देश के साथ किस तरीके से गद्दारी की है और आरएसएस आरएसएस हाफ पैंट या लोग किस तरीके से ओबीसी का हक मारने का काम किया है, यह मैं आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन आप लोगों से गुजारिश है, आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग इस वीडियो को दुनिया के कोने-कोने तक अगर पहुंचाने का काम करेंगे तब हमारा हौसला बुलंद होगा और मैं भी उनकी पोल पट्टी खोलने का काम करूंगा। आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग इस वीडियो को ग्रुपों में शेयर कीजिए। और आप लोग ग्रुपों में शेयर कैसे करेंगे? आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं वहां नीचे आप देखेंगे शेयर का ऑप्शन है, उस शेयर के ऑप्शन पर जा करके आप लोग जैसे ही शेयर का ऑप्शन दबाएंगे वहां जो है एक लिस्ट आएगी जिसमें लिखा होगा share the group. Share the group आप लोग छोड़ दीजिए और नीचे जाइए, वहां लिखा होगा शेयर टू ग्रुप। और जैसे ही शेयर टू ग्रुप में आप जाएंगे, आप लोग एक एक करके सारे ग्रुपों में शेयर कर दीजिए। जैसे ही सारे ग्रुपों में शेयर करेंगे, यह वीडियो दुनिया के कोने-कोने तक पहुंचेगा। क्योंकि आए दिन लोग कहते हैं, उन लोगों के पास वीडियो नहीं पहुंच पाती है तो कहते हैं कि राजेश्वर भाई आप लोगों की वीडियो नहीं आ रही है। तो आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग सारे ग्रुपों में वीडियो को पहुंचाने का काम कीजिए। एक तरफ से सारे ग्रुपों में वीडियो आप लोग पहुंचाने का काम कीजिए। उसके बाद मैं बताता हूं आप लोगों को कि किस तरीके से, किस तरीके से काका केलकर समिति को हटा करके मंडल कमीशन आयोग बनाया गया और मंडल कमीशन आयोग जो बना उसको किस तरीके से धोखे में रखा गया और उसे कैसे नहीं लागू किया गया। उसके बाद मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूं अभी तक सिर्फ कुछ ही लोग ग्रुपों में शेयर कर पाए हैं और मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि जिन लोगों का ग्रुपों में शेयर नहीं हो रहा है वो लोग अपने टाइमलाइन पे शेयर कर दें। शेयर करेंगे, राइट द पोस्ट आएगा, उसको शेयर कर दें। आज क्योंकि आज जो सामंतवादी विचारधारा के लोग हैं, मनुवादी विचारधारा के लोग हैं, उन सामंती और मनुवादी विचारधारा के लोगों के पिछवाड़े में आग लगने वाली है। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि जैसे ही नई सरकार का गठन हुआ, जैसे ही नई सरकार बनी जनता पार्टी की, उस समय मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने। मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बने, लेकिन मोरारजी देसाई भी पैदाइशी ब्राह्मण थे। वो नहीं चाहते थे कि इस देश के अंदर काका केलकर की समिति लागू की जाए और बावन परसेंट ओबीसी को आरक्षण दिया जाए या उनको सुविधाएं दी जाए। जैसे ही उनकी सरकार बनी, वो प्रधानमंत्री बने, पिछड़े नेता तुरंत आ गए और उन्होंने कहा, उन्होंने कहा कि आप काका केलकर समिति को लागू कीजिए। बड़े ही सावधानी से उसने जो है एक चालाकी से योजना बनाई और उन्होंने कहा मोरारजी देसाई ने कि यह जो काका केलकर की समिति है, यह काका कालेलकर आयोग, यह सन उन्नीस सौ तिरपन का है, यह बहुत पुराना हो गया है और इस समय उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर चल रहा है, तो अब नया आयोग बनाने की रिपोर्ट जरूरत है और नया आयोग जब बनेगा तो फिर नई रिपोर्ट लागू की जाएगी। यानी वो चालाकी थी कि जैसे ही नया आयोग बनेगा तो वह रिपोर्ट लाने में तीन चार साल गुजर जाएंगे और हमारी सरकार, हमारी सरकार उस समय बदल जाएगी। लेकिन हुआ क्या कि ठीक उसी तरीके से केवल अट्ठारह महीने ही मोरारजी देसाई की सरकार चली और वह धाराशायी हो गई, वह धाराशायी हो गई और दोबारा फिर इंदिरा गांधी चुन करके प्रधानमंत्री बनी। और इंदिरा गांधी जैसे ही प्रधानमंत्री बनी, सन उन्नीस सौ इक्यासी में मंडल आयोग की रिपोर्ट आ गई। मंडल आयोग जो कि बीपी मंडल थे, बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल बिहार के, उनके, उनकी अगुवाई में, उनके नेतृत्व में जो है यह रिपोर्ट बनी, उनकी अध्यक्षता में। और जैसे ही मंडल आयोग की रिपोर्ट इक्यासी में आई, और इक्यासी में जब मंडल आयोग की रिपोर्ट आई, उसमें यह कहा गया कि पूरे भारत के अंदर जो ओबीसी की जातियां हैं उनको उपजातियों में विभाजित कर दिया गया है, सैंतीस सौ तिरालीस उपजातियों में बटा हुआ है। इसको एससी एसटी के जैसे इस ओबीसी को भी आरक्षण मिलना चाहिए, ऐसा प्रस्ताव इंदिरा गांधी के सामान्य, सामने रखा गया। लेकिन जैसे ही इंदिरा गांधी के सामने यह प्रस्ताव आया, इंदिरा गांधी भी नेहरू की तरह इस पर संसद में चर्चा नहीं होने दी। लेकिन यह एक बात थी कि उस समय जब नेहरू जी के मंत्रिमंडल में एक भी ओबीसी सांसद नहीं था मंत्रिमंडल में, लेकिन इंदिरा के मंत्रिमंडल में आठ परसेंट ओबीसी सांसद थे। वे जो है हल्ला खड़ा कर दिए, वो उस पर बहस करना चालू कर दिए। इससे इंदिरा गांधी घबरा गई, क्योंकि ओबीसी सांसदों के साथ दलित जो सांसद थे वह भी खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि यह मंडल कमीशन लागू होना चाहिए, पूरी तरीके से लागू होना चाहिए। अब तक जो है जितने भी साथी देख रहे हैं, मैं सभी साथियों से गुजारिश करूंगा एक बार कि आप लोग इस वीडियो को सारे ग्रुपों में शेयर करके देश के कोने-कोने तक पहुंचाइए, क्योंकि Jyotiraditya Sindhiya अकेला गद्दार नहीं है, इसमें जवाहरलाल नेहरू भी गद्दार है, इंदिरा गांधी भी गद्दार हैं, राजीव गांधी भी गद्दार हैं। क्योंकि मैं सब सिद्ध करके आप लोगों को दिखाने का काम करूंगा और दिखाऊंगा और यह भी बताऊंगा कि जिस लालू यादव को लोग चारा चोर कहते हैं, उसी चारा चोर की बदौलत, उसी लालू यादव की बदौलत आज देश के अंदर 27% अगर आरक्षण लागू हुआ है तो वह जो है लालू यादव की बदौलत हुआ है।